हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। इस वीडियो में हम sir C V Raman talent search 2023 में जो एग्जाम होने वाला है इसका कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। जैसा कि इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में जो कि वेबसाइट पर अपलोड है उसमें आप देखे थे कि क्वेश्चन था सोलर सिस्टम से क्वेश्चन पूछा था कि ध्रुव ध्रुव तारा कौन से दिशा में निकलता है। तो इसलिए आज हम ये सोलर सिस्टम के सारे क्वेश्चन जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उसका सॉल्यूशन लेकर के आए हैं। तो ये जो है किसी पार्टिकुलर क्लास के लिए नहीं है, ये एट क्लास सेवन, एट और नाइन तीनों क्लासों के लिए है। आपका सोलर सिस्टम से जो भी क्वेश्चन बनेंगे सेम रहेंगे। तो यहाँ पे ये वीडियो जो है तीनों क्लास के लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, सौर परिवार में कुल कितने ग्रह हैं? ऑप्शन है छः, सात, आठ और नौ। तो जैसा कि आपको बता दूं कि सौर परिवार में कुल आठ ग्रह है। राइट आंसर आठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखिए, सौर परिवार के सबसे बड़ा बड़े ग्रह का नाम क्या है? तो सौर परिवार के सबसे बड़े ग्रह का नाम बताना है। यहाँ पे ऑप्शन है ए में मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे बड़े ग्रह का नाम जो है बृहस्पति है। यहाँ पे जो है करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बृहस्पति सबसे बड़े ग्रह का नाम है। सूर्य के सबसे निकट स्थित ग्रह कौन सा है? सूर्य के सबसे निकट स्थित ग्रह आपको बताना है कौन सा होगा? मंगल, पृथ्वी, बुध, एनओटी, नन ऑफ these. तो सबसे निकट जो ग्रह है वह है बुध। इसको इंग्लिश में मरकरी भी बोलते हैं। Mercury is the nearest planet to the sun. तो यहाँ पे राइट आंसर सी हो जाएगा, मरकरी मीन्स बुध। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, निम्नांकित में कौन सा एक तारा है? एक तारा है बताना है यहाँ पे, टाइटन, फोबास, पुच्छल तारा, सूर्य। तो यहाँ पे राइट आंसर आपको याद रखना है सन है, जो एक प्रकार का क्या है, तारा है, और इसे एक प्रकार का गोला भी कह सकते हैं, आग का गोला है, फायर बॉल इसे कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? हमें यहाँ बताना है सूर्य से जो पृथ्वी की दूरी है कितनी है। आठ प्रकाश वर्ष, आठ पॉइंट तीन प्रकाश वर्ष, नौ प्रकाश वर्ष, दस प्रकाश वर्ष। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आठ पॉइंट तीन प्रकाश वर्ष। आपको याद रखना है एट पॉइंट थ्री प्रकाश वर्ष। रात्रि के समय साफ आकाश में टूटते तारे दिखाई देते हैं, ये है। रात्रि के समय साफ आकाश में रात को दिखाई देता है अंधेरी रातों में, वो क्या होते हैं बताना है। धूमकेतु, उल्काएं, क्षुद्रग्रह, बुध ग्रह। तो यहाँ पे जो होगा राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। रात को जो टूटते हुए दिखाई देते हैं वो उल्का होते हैं, उल्काएं।
B is the right answer. Next question की ओर बढ़ते हैं। मौसम की भविष्यवाणी, दूरसंचार तथा सुदूर संवेदन में उपयोग होता है। किसका उपयोग किया जाता है भविष्यवाणी में, दूरसंचार में? जैसे कि ये टेलीफोन, नेट, इंटरनेट, ये सब जो चलता है इसमें किसका यूज होता है? ग्रह का, तारों का, कृत्रिम उपग्रह का या उपग्रह का? तो इसका राइट आंसर होगा कृत्रिम उपग्रह, जो भी मानव ने पृथ्वी के चारों ओर जैसे कि भेजा है, जैसे कि आर्यभट्ट नाम का एक उपग्रह है और भी बहुत सारे हैं। तो ये सब जो है क्या करते हैं, भविष्यवाणी, दूरसंचार, इस सब में जो है इसका उपयोग होता है इसके संवेदन में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सूर्य की सबसे ऊपरी सतह का तापमान कितना होता है? सूर्य का सबसे ऊपर का जो सतह होता है उसका तापमान कितना होता है? 2000 degree Celsius, 3000 degree Celsius, 4000 degree Celsius, 6000 degree Celsius. तो आपको याद रखना है इसका राइट आंसर सी होगा, सॉरी डी होगा, 6000 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बुध के पास कितने उपग्रह हैं? ऑप्शन 1, 2, 3 या एक भी नहीं। तो आपको ध्यान रखना है बुध एक ऐसा ग्रह है जिसके पास एक भी उपग्रह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। पृथ्वी के पास कितने उपग्रह हैं? तो पृथ्वी के पास नेचुरल रूप से, प्राकृतिक रूप से यहाँ बताना है। ऑप्शन 1, 2, 3, 4। तो राइट आंसर ए हो जाएगा, एक उपग्रह है। पृथ्वी के पास एक ही उपग्रह है, प्राकृतिक उपग्रह जो चंद्रमा है। उपग्रह किसे कहते हैं? यहाँ पे हम थोड़ा सा डेफिनेशन क्लियर आपके लिए कर देता हूँ कि जो पृथ्वी ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाता है आकाशीय पिंड, उसे उपग्रह कहते हैं, और जो आकाशीय पिंड सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है उसे ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सबसे ज्यादा उपग्रह किसके पास है? तो वैसा ग्रह जिसके पास सबसे ज्यादा आकाशीय पिंड चक्कर लगा रहे हैं। ऑप्शन ए में देखिए मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र। तो बृहस्पति जो है, बृहस्पति जुपिटर, इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? जुपिटर। तो जुपिटर के पास जो है सबसे ज्यादा उपग्रह है। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, option number C. Next question की ओर बढ़ते हैं। सौर परिवार में सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? सबसे लाइटिंग शाइनिंग प्लेनेट कौन सा है? बुध, मंगल, मार्स, शुक्र या अरुण। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा शुक्र।
शुक्र जो है सबसे चमकीला ग्रह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सौर परिवार के श्रेणी से कौन से ग्रह को हटाया गया है? सौर परिवार, पहले जो है सौर परिवार में कुल नौ ग्रह था, लेकिन पहला जो क्वेश्चन हम आपको बताए थे आठ, जिसमें से एक ग्रह को निकाल दिया गया था, हटा दिया गया था। ऑप्शन देखते हैं कौन कौन सा है, बृहस्पति, बुध, शुक्र, प्लूटो। तो यहाँ जो है राइट आंसर जो हो जाएगा डी होगा, प्लूटो, क्योंकि यह सूर्य से बहुत ही अधिक दूरी पर था, इसलिए इसको सौर परिवार सोलर सिस्टम के श्रेणी से हटा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, किस तारा को प्रभात तारा कहते हैं? मतलब कि यह सबसे पहले निकल आता है। ऑप्शन शुक्र, मंगल, बुध, शनि। तो आपको बताए थे कि जो है शुक्र सबसे ज्यादा चमकीला ग्रह था, सबसे पहले निकल आता है, इसे जो है प्रभात तारा कहा जाता है। कौन से ग्रह लाल रंग का होता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगल ऑप्शन ए में है, बी में है बुध, सी में शनि, डी में शुक्र। तो लाल रंग का जो ग्रह होता है वो मार्स होता है, मंगल ग्रह होता है लाल रंग का। और नीला ग्रह किसे कहा जाता है? तो आपको पता ही होगा, पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, खगोलीय पिंडों की दूरी को किस इकाई में मापा जाता है? खगोलीय पिंड, तो यहाँ पे है ऑप्शन किलोमीटर, मीटर, प्रकाश वर्ष और सौर वर्ष। तो राइट आंसर होगा प्रकाश वर्ष। प्रकाश वर्ष किसे कहते हैं? प्रकाश जो है एक वर्ष में जितनी दूरी तय करती है उस दूरी को प्रकाश वर्ष कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना किलोमीटर होता है? हम इसे किलोमीटर में समझ सकते हैं। ऑप्शन ए में है अरब, नौ अरब किलोमीटर, नौ पॉइंट पांच अरब किलोमीटर, नौ खरब किलोमीटर, नौ पॉइंट पांच खरब किलोमीटर। तो राइट आंसर आपको याद रखना है नौ पॉइंट पांच खरब किलोमीटर को, को कहते हैं एक प्रकाश वर्ष। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सौर मंडल की खोज किसने की थी? ये जो सोलर सिस्टम है इसकी खोज किसने की थी? ऑप्शन ए में है न्यूटन, बी में निकोलस कोपरनिकस, सी में है केपलर और डी में है आइंस्टाइन। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है निकोलस कोपरनिकस ने सौर मंडल की खोज की थी। और केपलर ने ये बताया था कि सूर्य जो है, सॉरी ग्रह जो है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। केपलर ने ये धारणा दिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सौर मंडल की खोज कब हुई थी? 1540 ईस्वी में, 1542 ईस्वी में, 1543 ईस्वी में, 1544। तो आपको राइट आंसर याद रखना है 1543 ईस्वी में, 1543 में जो है सौरमंडल की खोज हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सूर्य पृथ्वी से कितना गुना बड़ा है? ऑप्शन 105 गुना बड़ा, 107 गुना बड़ा, 109 गुना बड़ा, 110 गुना बड़ा। तो आपको आंसर याद रखना है 109 गुना बड़ा है। सूर्य जो है पृथ्वी से 109 गुना बड़ा, जितना बड़ा अपना पृथ्वी है उससे 109 गुना बड़ा सूर्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? यहाँ पे समय बताना है आपको कि सूर्य से आने वाले प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है। ऑप्शन ए में है पाँच मिनट बीस सेकेंड, बी में है आठ मिनट बीस सेकेंड, सी में है आठ मिनट तीस सेकेंड या डी में है पाँच मिनट तीस सेकेंड। तो दोस्तों इसका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है, आपको कमेंट करके इसका आंसर बताना है। हमें जो है आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you for watching this video and subscribe my YouTube channel and share this video. Thank you. जय हिंद।